हलो, नमस्ते बच्चो, आज आपका जिक्द का पिरिएड है। जिके में हम लेसन 14 पढ़ेंगे, हम एक-एक लेसन करके आपको कवर करवाते जा रहे हैं। आप बच्चों को भी एक-एक लेसन करके डेली पढ़ना हैं। जितना हम पढ़ाते हैं न तो आपको से पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा आपकी ममी कहा रही आपको नहीं आता फ़र आता है तो आप बम्मी को सुनाएंगे तो पता चलेगा न आता है तो यह जो लिखा है हम इसके पहले spelling पढ़ेंगे फिर जोड़कर पूलेंगे M-A-L-M-A-L-S लग जाता तो सर की साउंड आती है Animals plural में है ठीक है ना तो आप मम्मी को पढ़कर बताना मैंने Animals के Spelling आपको बताए तो आप इसकी याद करके मम्मी को सुनाना और फिर जब आपको पढ़ना आजाएगा अब पढ़कर सुनाओगे तो आपकी मम्मी खुश हो जाएगी ना Animals आगे पढ़ेंगे K-I-N-G King D-O-M Kingdom अब यहाँ लिखा है Animals यहाँ है Kingdom यानि कि जानरों का राज्य यानि कि उनका जो संसार है यह कौन से Animals हैं हम देखेंगे Wild Animals हैं Wild Animals जो होते हैं जंगल में रहते हैं तो जंगल ही उनका संसार होता है होता है ना यह लॉइन है लॉइन घर में तो नहीं रहता ना ना Elephant ना यह जैबरा ना जिराफ ना Monkey यह जितने भी Animals दिखाई दे रहे हैं सारे Wild Animals हैं तो हम एक एक वर्ड करके पढ़ेंगे यह आपको पढ़ना आता है ना पढ़िए ती एच आइएस इस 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 आइएस इस आइएस इस जे यू एन जंग यहां तक पूरा हो जगा जे यू एन जी जंग अब इसके स्पेलिंग कॉंटिन्यू पूरे पढ़ेंगे जे यू एन जी लए जंगल अब इस संटेंस को रिट करेंगे दिस इस आ जंगल ठीक हैं डवल्यू आई एल्डी वाइल्ड अब इसके स्पेलिंग आपको मैंने उपर पढ़ा दिये तो देखो दिहान से क्या लिखाया है वेरी गुड पढ़ दिया आपने अनिमल्स एल्ल आई वी ए लिव एच ए आर इ हेर दुबारा बोलेंगे इसे हे आर इ हेर वाइल्ड अनिमल्स लिव हेर यानि कि यह है जंगल है दिखाया तो नहीं है जंगल वाइल्ड अनिमल्स दिखाया है तो हम संटेंस में पढ़ रहे हैं यह एक जंगल है वाइल्ड अनिमल्स यहां रहते हैं कहाँ? जंगल में थेक हैं? तो अगला पढ़ेंगे संटेंस डव्यू आर आई टी राइट अब दुबारा बढ़िए इसे इन इन ती एची दा गिवन स्पी एसी इस स्पेस हमने इन एनिमल्स के नाम में लिखने है स्पेस में पहले तम इन एनिमल्स को देखेंगे चलिए पताईए क्या है लॉइन बूलिए पिच्चर देख कर लॉइन ये क्या है जेब्रा दोबारा रिपीट कीजिए जेब्रा जब्रा की पैचान कर लीजिए अब इसकी गर्दन बहुत लंबी है लॉंग नेक वाला एनिमल कौन सा होता है जिराफ ये तो छोटे बच्चे भी जानते हैं नर्स्टी के एलिफेंट और इसके स्पेलिंग तो आप को आते हैं ये क्या है मंकी अब कुछ बच्चे पते हैं क्या बोल देंगे डॉग ये डॉग नहीं है फॉक्स है बोल ये फॉक्स यानि कि लोमडी और ये क्या है बीर भालू ठीक है न ये क्या है टाइगर इन पिच्चस की पहचान करनी है पिचर्स के पहचान करने के पाथ आपने अपने अपनी नोट बुक में ये सारे अनिमल्स नेम लिखने हैं बोलिये लॉइन तो पूरा क्या बन गया? elephant m-o-n-k-e-y monkey ठीक है यह आपने अपनी notebook में animals name लिखने हैं उपर heading लिखना wild animals और इनके spelling लान के लेना ओके बाई